क्योंकि बाबा साहब चाहते थे कि इक्वल अपॉर्चुनिटी की बात करते थे और प्राइवेटाइजेशन जो है वो हमें इक्वल अपॉर्चुनिटी का मौका नहीं दे रहा है। तो ये कहीं ना कहीं हम देखेंगे कि इक्वल जो अपॉर्चुनिटी की बात कही थी और इस संविधान का पूरी तरीके से उल्लंघन हो रहा है प्राइवेटाइजेशन के माध्यम से। ये मेरा पर्सनल अनुभव है कि मैं जहाँ पर भी मैं जाता हूँ, जो अम्बेडकराइट मूवमेंट से जो लोग जुड़े हुए हैं, हम उनका परिस्थिति कितना भी आ, मतलब ख़राब रहे, लेकिन उनके घर में एजुकेशन और जो आइडियोलॉजी है वो क्लियर देखने को
आप देख रहे हैं WLBS news channel को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
नमस्कार दोस्तों, जय भीम। मैं सुरेश एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम Nagarjuna training institute में हमारा आना जाना होते रहता है, आपने कई वीडियो देखे होंगे। लेकिन दोस्तों, ये स्थल ऐसा ही है कि यहाँ पर अगर व्यक्ति एक बार आए तो बार बार आने की इच्छा होती है, क्योंकि यहाँ बहुत ही खास चीज़ें यहाँ पे होता है। यहाँ पे सिर्फ दर्शनीय स्थल नहीं है, तथागत बुद्ध की यहाँ छप्पन फीट की एक स्टेचू है, वो बहुत ही आकर्षक मुद्रा में है। वो देख दे, अगर आप एक बार आएंगे ना तो आपका दिल करेगा कि आप यहीं पे रुक जाएं, आप यहीं पे पूरा दिन यहीं गुजार लें। लेकिन दोस्तों, हम यहाँ पर आए, सबसे खासियत बात यह है कि जो यूथ, जो युवा आप हमारे बीच में देख रहे हैं, ये यहाँ पे कुछ पढ़ाई कर रहे हैं और पढ़ाई कर रहे हैं मीन्स मतलब बुद्धिज़्म, बाबा साहब को समझने की कोशिश कर रहे हैं। ये लोग जो है यहाँ से पढ़ के या समझ के क्या भविष्य में काम करेंगे वो तो आने वाला समय बताएगा, लेकिन हम कोशिश करते हैं इनसे बात करने की। हमने गिरजेश जी से अभी बात कर ली है और हमारे साथ में आपका नाम क्या है?
मेरा नाम है सर क्रिस्टोफर एडमंड राम। दरअसल क्रिस्टोफर ही लिखता हूँ फिलहाल।
हाँ, क्रिस्ट क्रिस्टोफर हैं। आप कहाँ से हैं क्रिस्टोफर?
मैं छत्तीसगढ़ से हूँ सर, बेमेतरा जिला से।
अच्छा, और उसके आपका नाम क्या है?
सभी को जय भीम। मेरा नाम है मिनी और मैं उड़ीसा से हूँ।
देखिए, छत्तीसगढ़ से, ये उड़ीसा से, और गिरजेश जी हैं जो है वो बंगाल से यहाँ पे आए हैं। आप कहाँ से हैं?
आ, जी, मेरा नाम राजकुमार है और मैं छत्तीसगढ़ के जांजगीर चांपा डिस्ट्रिक्ट से हूँ।
अच्छा, तो आप लोग जैसे आप छत्तीसगढ़ से हैं, आप उड़ीसा से हैं, ये बंगाल से हैं, ये भी छत्तीसगढ़ से हैं। आप लोग को देख के, आप लोग का परिचय देख के यही सुनना चाह रहे होंगे कि आप लोग यहाँ क्यों आए हैं, तो इसका जवाब।
आ, Nagloka में मैं सन 2010 में आया था और जब मैं 2010 में आया था तो मुझे Nagloka के बारे में उतना कुछ ना, जानकारी नहीं था। एक मेरा दोस्त था, उन्होंने मुझे आ, बोला। उससे पहले मैं 2007 में यहाँ पे आया था विजयदशमी के प्रोग्राम में, तब मैं घूम के गया था, लेकिन उतना डिटेल मुझे यहाँ के बारे में नहीं पता था। तो उन्होंने मुझे बोला कि यहाँ कोर्स हो रहा है और चल बोला। आ, उस समय उतना मुझे डिटेल जानकारी नहीं था और मैं जस्ट कुछ टाइम के लिए यहाँ आया था। लेकिन यहाँ आने के बाद मैं पूरा एक साल यहाँ पर रुका और उससे पहले मुझे बाबा साहेब बुद्ध और उनके जो आइडियोलॉजी है उनके बारे में उतना ज़्यादा नहीं मालूम था। लेकिन जब मैं Nagloka में रहा, बाबा साहब का जो लाइफ स्ट्रगल है, उसने मुझे बहुत इंस्पायर किया और उसके वजह से मैं पूरे Nagloka में रहा और Nagloka से जाने के बाद भी आ, मेरा हमेशा कोशिश रहा है कि मैं उनके आइडियोलॉजी के जहाँ पर भी रहूँ, क्योंकि बाबा साहब का जो विज़न रहा है वो जो है पूरे मानवता के लिए रहा है। जिस तरीके से बुद्ध का जो विचारधारा रहा है उस पूरे मानव के लिए रहा, उसी तरीके से बाबा साहब ने आ, मानव कल्याण के लिए उन्होंने काम किया। जब हम देखते हैं कि बाबा साहब को जब संविधान बनाने का मौका मिला तो वो जो स्ट्रगल उन्होंने आ, किया था, उन्होंने जो फेस किया था, उसको दरकिनार करके किस तरीके से एक नए भारत के निर्माण हो सके और उस नए भारत के निर्माण में हर एक व्यक्ति की क्या भूमिका हो सकती है, उसको लेकर के उन्होंने संविधान में समता, स्वतंत्रता, बंधुता की जो बात करते हैं वो हमें संविधान में देखने को मिलता है। और सभी इंसान को, सभी व्यक्ति को उन्होंने एक समान अधिकार देने का काम किया। और अगर उस दौर में, उस दौर में जब बाबा साहब जब ड्राफ्टिंग कमेटी तैयार हुआ और संविधान जब बनना चालू हुआ तो उनकी बातों को लेकर के बहुत सारी चीज़ों को नकारा गया, चाहे हम हिंदू कोड बिल को देखें या अन्य जो आर्टिकल्स है उसको लेकर के। लेकिन बाद में सरकारों को, सत्ता को ये महसूस हुआ कि वो चीज़ें लागू होनी चाहिए और बाद में हिंदू कोड बिल को हम देखते हैं तो लागू हुआ। ऐसे बाबा साहब ने बहुत सारी जो काम किए हैं, लेकिन बाबा साहब को एक छोटी नज़रों में दिखाया जाता है। उनको बोला जाता है कि ये जो है अनटचेबल कम्युनिटी थी, उनके लीडर है और एक सीमित समुदाय का बताया जाता है। जब लेकिन हम उनका इतिहास देखेंगे तो बाबा साहब ने जो संघर्ष किया और इस देश को निर्माण करने के लिए उन्होंने कोशिश किया, तो सबसे पहले हम देखेंगे तो बाबा साहब ने आरबीआई की स्थापना करके उन्होंने ये बात रखी कि देश में अर्थव्यवस्था कैसे होनी चाहिए। उसको लिए, उसके लिए उन्होंने the problem of rupees में उन्होंने डिस्क्राइब किया। हम बाबा साहब की अगर जाति किस तरीके से आ, एक दंश है देश के लिए, तो जाति किस तरीके से ख़त्म होना चाहिए, उसको लिए, उसके लिए उन्होंने संविधान में आर्टिकल के माध्यम से ये बातें रखी। और उसको उन्होंने ये भी कहा था कि कानून जब बनता है तो कानून को इम्प्लीमेंट कराना सरकार की जिम्मेदारी है, और जब सरकार इम्प्लीमेंट नहीं कराएगी तो कानून का कानून जो है धरा का धरा रह जाएगा। और आज हालात वो देखने को मिल रहा है, क्योंकि जो सत्ता में बैठी हुई, जब से देश आज़ाद हुआ तब से सत्ता में बैठी हुई जो लोग हैं, जिनकी मानसिकता यही रही है कि वो जाति को व्यवस्था के रूप में निर्माण करके रखना चाहते हैं, क्योंकि जो शासक वर्ग है उनको जाति की वजह से बेनिफिट हुआ है। उसके लिए बाबा साहब ने हमने देखा कि किस तरीके से एनिलेशन ऑफ कास्ट के माध्यम से उन्होंने जाति खत्म हो ये बात उन्होंने कहा था। कास्ट इन इंडिया के माध्यम से उन्होंने अपने थीसिस में उन्होंने रिसर्च करके ये कास्ट खत्म हो ये उन्होंने बात रखी थी। तो बहुत सारी जो चीज़ें हैं बाबा साहब की हम वो देख सकते हैं, चाहे वो बाबा साहब का आ, मैं अभी बात रख रहा हूँ तो ये छोटी चीज़ों में वो ख़त्म नहीं होगा, बहुत लंबी है। बाबा साहब ने किस तरीके से देश में आर्थिक जो व्यवस्था है वो निर्माण हुए। तो बाबा साहब चाहते थे, उन्होंने कहा था दो प्रकार की डेमोक्रेसी की बात कही थी, एक सोशल डेमोक्रेटिक और एक इकोनॉमिक डेमोक्रेटी। हम सोशल डेमोक्रेटी की बात करते हैं, लेकिन आज भी सोशल डेमोक्रेसी हमें नहीं मिल पाया है। आ, हम जो है इकोनॉमिक डेमोक्रेसी की बात करेंगे, इकोनॉमिक डेमोक्रेसी भी हम हमें आप आज के डेट में देखने को नहीं मिलता है। जैसे कि इकोनॉमिक डेमोक्रेसी को बाबा साहब ने भी उसको अलग अलग फॉर्म में डिस्क्राइब किया था। बाबा साहब ने कहा था कि जो है एग्रीकल्चरल लैंड है वो जो है गवर्नमेंट के अंडर में होना चाहिए, गवर्नमेंट को एग्रीकल्चरल एग्रीकल्चरल गवर्नमेंट के अंडर में होना चाहिए और जो काम करने वाले जो है कृषक लोग हैं वो जो है गवर्नमेंट के सर्वेंट होने चाहिए। ये बाबा साहब ने ये बात कही थी, ये इस पर आज तक कोई डिबेट नहीं होता है। सेकंड हम देखेंगे आ, जो है हेवी इंडस्ट्रीज़ की बात होती है। बाबा साहब हेवी इंडस्ट्रीज़ के फेवर में थे कि वो पूरी तरीके से गवर्नमेंट के अंडर में होने चाहिए और गवर्नमेंट के तरफ से कंट्रोल होना चाहिए, क्योंकि जब आ, देश का निर्माण होना है तो उन सभी में देश के सभी लोगों का हिस्सेदारी होना चाहिए। और जब हेवी इंडस्ट्रीज़ गवर्नमेंट के अंडर में होंगी तो जो आ, जो मनी का जो सर्कुलेशन होगा वो इक्वल डिस्ट्रीब्यूट होगा। आज करंट सिचुएशन में हो क्या रहा है, वो इस तरीके से ये किया जा रहा है कि जो संसाधनें हैं, जो हमारी आ, जो संपत्ति है वो जो है कुछ सीमित लोगों के तरफ जा रहा है। तो वो एक बाबा साहब उस दौर में कह के गए थे और जो आज के हालात में हम देखेंगे तो सही साबित हो रहा है। बाबा साहब ने एक और चीज़ कहा था कि इकोनॉमिकली जो डेमोक्रेसी को लेकर के जो नेचुरल नेचुरल रिसोर्सेस है वो जो है गवर्नमेंट के अंडर में पूरी तरीके से होने चाहिए। तो वो चीज़ें आज के डेट में हम देखेंगे कि नेचुरल रिसोर्सेस को चाहे हम कोल माइंस को देखें या अलग अलग जो संसाधनें जो ज़मीन से हमारे निकल के आ रही हैं उसको प्राइवेटाइज किया जा रहा है और प्राइवेटाइजेशन से बहुत सारी नुकसान हो रही है, उस पर कोई डिस्कशन नहीं हो रहा है। आ, पिछले समय आ, मोदी कैबिनेट का एक बैठक, उसमें उन्होंने आ, जो हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर है उन्होंने क्या बोला था कि सरकार की जिम्मेदारी नहीं है कि ये बिजनेस को हमें चलाना। तो सरकार का जिम्मेदारी ये नहीं है कि बिजनेस, सरकार का ये जिम्मेदारी है कि लोगों को सर्विस प्रोवाइड करना। आपकी जिम्मेदारी है कि लोगों को व्यवस्था निर्माण करना, उनको रोजगार की व्यवस्था हो, शिक्षा की व्यवस्था हो, स्वास्थ्य की व्यवस्था हो, जो कि आज के डेट में हम देखेंगे तो आज के डेट में वो हमें देखने को नहीं मिल रहा है। क्योंकि बाबा साहब चाहते थे कि इक्वल अपॉर्चुनिटी की बात करते थे और प्राइवेटाइजेशन जो है वो हमें इक्वल अपॉर्चुनिटी का मौका नहीं दे रहा है। जैसे कि हम देखेंगे एजुकेशन जो है प्राइवेटाइजेशन हो रहा है तो वो इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रहा है, क्योंकि जो गरीब बच्चे हैं वो जो है आज के जनरेशन में, आज के डेट में उस उत, उतना माध्यम से फीस जन आ, नहीं दे पाएँगे। तो ये कहीं ना कहीं हम देखेंगे कि इक्वल जो अपॉर्चुनिटी की बात कही थी और इस संविधान का पूरी तरीके से उल्लंघन हो रहा है प्राइवेटाइजेशन के माध्यम से। आ, तो ये चीज़ें हम लोगों को समझना ज़रूरी है और इस पर बात नहीं किया जाता है। मेनली जो हम बाबा साहब की बात करेंगे तो पॉलिटिकल व्यू व्यू पे बात किया जाता है कि बाबा साहब ने बोला था कि राजनीतिक सत्ता की बात कही थी, लेकिन बाबा साहब ने सोशली इकोनॉमिकली कैसे फ्रीडम हो, कैसे सस्टेनेबल हो और देश कैसे सस्टेनेबल हो, उस पर बात कही है, उस पर कोई डिस्कशन नहीं होता है। तो ये चीज़ें हैं, चाहे वो जो है एक्सटर्नल अफेयर की बात हो, फॉरेन पॉलिसी की बात हो, आ, हम आज जो है इलेक्ट्रिसि इलेक्ट्रिसिटी जो ग्रिड की जो ग्रिड सिस्टम है उसकी बात करें, लोगों को नहीं पता होगा कि बाबा साहब का जो ग्रिड सिस्टम का जो जो बात है, बाबा साहब का सपना है कि जो ग्रिड वाइज जो इलेक्ट्रिसिटी जो डिस डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है। आज अगर आ, कोलकाता से अगर ट्रेन चलता है और दिल्ली तक जाता है तो कहाँ से डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है वो नहीं पता है। लेकिन तो ऐसी तमाम चीज़ें हैं। वाटर डिस्ट्रीब्यूशन की बात करेंगे, बाबा साहब का सपना रहा कि किस तरीके से वाटर डिस्ट्रीब्यूशन हो, उसके लिए उस दम उस दौरान उन्होंने प्रोजेक्ट तैयार किए थे, उस पर कोई बात नहीं होता है। तो ये लोगों को समझना ज़रूरी है और ये अवेयरनेस आना ज़रूरी है। और एक नैरेटिव तैयार किया गया है, बाबा साहब को लेकर के बात किया जाएगा तो नैरेटिव तैयार किया गया है कि बाबा साहब दलितों के लीडर है। ये मैं बोलूँगा ये टोटली गलत है। बाबा साहब से बड़ा राष्ट्रवादी देशभक्ति इस देश में कोई नहीं हुआ है। जो जितना उन्होंने अकेले काम किया है उतना ही देश में कोई आज तक कोई लीडर होके गए हैं उन्होंने काम नहीं किया है। उनका एक एक एरिया नहीं है जो उन्होंने काम किया है, उनका ब्रॉड एरिया है। आ, महिलाओं के लिए इतना बड़ा उन्होंने काम किया उस पर पता नहीं है, महिलाओं को ही नहीं पता है, तो उस पर कोई बात नहीं होता है। आ, तो ये चीज़ें समझनी ज़रूरी है। और जब तक आ, क्योंकि सरकार का कभी आ, ये एजेंडा नहीं रहा है कि बाबा साहब को पाठ्यक्रम में लाए, एजुकेशन में लाया जाए करके, और जिस दिन ये होगी उस उस दिन देश में सुधार देखने को मिलेगा, चेंजेस देखने को मिलेगा। ये मेरा पर्सनल अनुभव है कि मैं जहाँ पर भी मैं जाता हूँ, जो अम्बेडकराइट मूवमेंट से जो लोग जुड़े हुए हैं, हम उनका परिस्थिति कितना भी आ, मतलब ख़राब रहे, लेकिन उनके घर में एजुकेशन और जो आइडियोलॉजी है वो क्लियर देखने को मिलेगा। क्योंकि हम बात करते हैं कि डेवलपमेंट की बात करेंगे तो ये मेरा पर्सनली व्यू है कि हम टेक्निकली डेवलप हो रहे हैं, लेकिन आज भी आज के डेट में हमारा जो देश में जो सोचने की जो क्षमता है आज से सौ साल पीछे ही चल रहे हैं। क्योंकि बाबा साहब सौ साल पहले जो बात किए थे आज भी हमारे पास वो सही देखने को मिलता है। तो ये तमाम चीज़ें हैं।
आपके पास जो तमाम बातें जो है ना, और जो आपने जो बातें बताई, आपने पहले ये बताया कि आप पहले बाबा साहब की आइडियोलॉजी के बारे में बहुत कम जानते थे।
ज़ीरो था मैं, ज़ीरो।
2010 में जब आ, आप यहाँ आए और आपको किसी ने बताया कि यहाँ कुछ ट्रेनिंग हो रही है, तो दर्शक जो देख रहे हैं तो वो इनकी बात सुनकर आप समझ सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Nagloka में कोई बच्चा अगर आता है तो वो क्या सीखता है। जब जो व्यक्ति सीखता है वही बोल पाता है। तो आज इन्होंने इसका एक उदाहरण दिया। मैं आपको सैल्यूट कैसे करना चाहिए मुझे समझ नहीं आ रहा है। बहुत ज़बरदस्त बातें बोली और आपका जो ज्ञान है और बाबा साहब को जिस तरीके से सीमित करके रखा जाता है, उन्हें दलितों का नेता जिस प्रकार से कह-, कहने की जो कोशिश होती है दोस्तों, उन्होंने इसको सिरे से खारिज करते हुए अपनी बातों को अपने रखा। हमारे बीच में जिस प्रकार से इन्होंने बातें बताई, और भी हमारे साथी लोग हैं, मैं इनसे जानना चाहूँगा। जैसे ये इन्होंने बताया था क्रिश्चन,
नहीं, क्रिस्टोफर।
क्रिस्टोफर नाम बताया, तो आप सोच रहे होंगे कि जो क्रिश्चियन फिलोसफी को फॉलो करता है वो भी नागार्जुन आते हैं, तो मैं इनसे जानना चाहता हूँ, मैं तो कंफ्यूज हूँ। आप बताइए, आप यहाँ पर आके आपको कैसा महसूस हो रहा है और आपके नाम से क्या दर्शाता है?
जी।